नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, हमारी जो HP Assistant professor college cadre की जो परीक्षा होने जा रही है उसकी हमारी तैयारियां यहाँ पर चली हैं और इसमें हम ये जो आपका पी वाई क्यू सीरीज़ है इसको देख रहे हैं। और ये वाली जो सीरीज़ है ये न सिर्फ कॉलेज कैडर के लिए बल्कि हमारा एल टी कमीशन और जो पी जी टी कमीशन हिंदी के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा उपयोगी ये साबित होने वाली हैं। तो आ, बाकी लोग भी इस वाली वीडियो से अपना जो तैयारियों को और ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। इससे पहले हमने इसमें जो 2016 वाला पेपर रहा है इसके जो पार्ट्स हैं लगभग दो पार्ट्स हमने इसके किए हैं जहां पर हमने 50 क्वेश्चनों को रखा है। आज हम इसमें आगे के जो 30 क्वेश्चंस हैं इनको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अगर आपने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं या पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो उसको भी आप देख सकते हैं। लगभग पाँच लेक्चर हमारे हो चुके हैं जो पी वाई क्यू सीरीज़ को लेकर के रहे। इससे पहले जो पुराने थे वो हमारे कहाँ पर हो गए हैं, दो हज़ार जो सत्रह वाला पेपर हुआ था उसको भी हमने डिस्कस कर लिया था। आज हम देखेंगे यहाँ पर 2016 वाले इस एग्ज़ाम का जो आखिर में हुआ था कि उसके जो आगे के 30 क्वेश्चन थे वो कौन-कौन से रहे हैं। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है किस आचार्य ने भावातिरेक को अनिष्टकर माना है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ये हो जाएगा विकल्प नंबर ए, अरस्तु। अरस्तु ने भाव के लिए क्या शब्द दिया था देखना, भाव के लिए इसने यूनानी एक शब्द रहा है पाथस, P A T H O S, इस तरीके से एक शब्द दिया था इसने पाथस, जो अंग्रेजी के इमोशन से बना है। ठीक है, तो इस तरीके से आप देखेंगे कि अरस्तु जो रहे हैं ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र में सबसे पहले, मतलब सबसे पहले तो नहीं, प्रमुख नाम एक माना जाता है आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत। और इसने बहुत सी चीज़ें जो हैं वो पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत रखी हैं। वहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, इनकी जो प्रसिद्ध रचना रही वो कौन सी थी उसके बारे में भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। तो अरस्तु से अगर हम बात करें, देखिए इनकी जो प्रसिद्ध रचना मानी जाती है वो है पोइटिक्स। एंड इसी पोइटिक्स में इन्होंने क्या किया कि काव्यशास्त्र से संबंधित जो अपने महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं वो रखे थे, जिसमें जो आपका छब्बीस अध्याय और पचास पृष्ठ रहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है इसके बारे में। और साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रख लेना है कि जो आपका अरस्तु रहा है, अरस्तु से आपको और भी चीज़ें पूछी जा सकती है कि जैसे इनके इनके शब्द से संबंधित या किस विरेचन को इसने अंग्रेज़ी के किस शब्द से माना है, या फिर फिर कुछ त्रासदी था, है ना, ये जो चीज़ें रहेंगी यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर याद रख लेने वाली बात जो अरस्तु से है कि ये आपका जो काव्य के लिए छंदों को अनिवार्य नहीं मानता था अरस्तु, लेकिन यहाँ पर प्रश्न है कि भावातिरेक को भी इसने अनिष्टकर माना है। तो दूसरी चीज़ है कि काव्य के लिए इसने क्या है, छंद को भी अनिवार्य नहीं माना है। लेकिन साथ ही साथ और दूसरी चीज़ आता है कि जो हमारे महाकाव्य हैं या जो दुखांत है जिसको इसने ट्रेजेडी माना है देखना, उसमें भी आपको प्रश्न पूछा जाता है कि दुखांत या प्रहसन रहे या फिर आपका जो महाकाव्य रहे हैं उनको रचने के लिए क्या कहते हैं कि अनुकरण का एक भेद ये रहे हैं। मतलब जो भी आपके, चाहे वो महाकाव्य है, दुखांत है या कुछ और चीज़ें हैं, वो क्या है, अनुकरण का ही भेद मानते हैं। बाकी कई बार प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है कि अरस्तु के अनुसार जो है दुखांत के कितने अंग हैं, तो इसके छः अंग माने जाए माने गए हैं इसके द्वारा। इसमें कथानक आता है, चरित्र आता है, पद योजना आती है, गीत, विचार, दृश्य इत्यादि जो चीज़ें हैं ये रखते हैं। दूसरे नंबर पर यहाँ पर है देखिए प्लेटो। प्लेटो भी एक यूनानी चिंतक रहे हैं, यहाँ से भी प्रश्न जो है वो बनता है इससे। इसने मुख्य जो बात कही थी, देखना ये कह रहा है कि जो आदर्श राज्य है उससे संबंधित ही इसके सिद्धांत है, आदर्श राज्य से संबंधित। तो वहाँ पर इसने क्या कहा था, वहाँ पर इसने कहा था कि जो साहित्यकार हैं उसका निष्कासन की ये वकालत करता है। क्यों करता है? क्योंकि ये कहता है जो चीज, जो सत्य है चीज़ है वो कहीं ना कहीं जो बाद में हम उसका अनुकरण करते हैं तो वो कहीं ना कहीं सत्य से तीन गुना दूर हो जाती है जो कोई भी कला है। ठीक है, जब उसका अनुकरण होता है तो ये कह रहा है कि वो सत्य से तीन गुना दूर हो जाती है। कई बार ये वाला प्रश्न भी पूछा जाता है कि सत्य से कितने दूर गुना दूर इसने माना है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ याद रख लेना है। कला मतलब कला जगत जो है वो अनुकरण का अनुकरण करने से कितने दूर हो जाती है, सत्य से तीन गुना दूर। आई ए रिचर्ड्स, इनका जो इनके बारे में इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने मूल्य और संप्रेषण का सिद्धांत प्रस्तुत किया था, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है। एंड सौंदर्य शास्त्र के ऊपर भी इसने लिखा था। और ये सौंदर्य किसमें मानता है, देखना वस्तु में नहीं बल्कि जो वस्तु से पाठक के ऊपर पड़ने वाला प्रभाव जो है उसमें इन्होंने माना कि सौंदर्य शास्त्र जो है वो उसमें रहता है। इंपॉर्टेंट है। लोंजाइनस, इन्हें लुंगिनस के नाम से भी जाना जाता था, तीसरी शती के आसपास ये विद्यमान रहे। यूनानी चिंतकों में इनका भी नाम इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ से भी आपको जो है प्रश्न रहता है। उदात्तवाद की इन्होंने अवधारणा प्रस्तुत की थी, ये इंपॉर्टेंट नाम है लोंजाइनस। इन्होंने पेरी हुप्सुस का अनुवाद किया है ऑन द सबलाइम शीर्षक से। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, कौवे और काला पानी जो रचना रही है इसके रचनाकार कौन रहे हैं। पहली चीज़ तो याद रख लेना, कौवे और काला पानी जो इनकी रचना रही है ये किस प्रकार की कृति मानी जाती है, ये एक जो कहानी संग्रह रहा है। और ये किसका कहानी संग्रह रहा, ये रहा निर्मल वर्मा का। ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, इससे देखिए निर्मल वर्मा बहुत ही प्रमुख रचनाकार रहे हैं और इनकी जो परिंदे कहानी संग्रह है और कहानी रही है देखना बहुत ही महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। यहाँ पर याद रख लेना है निर्मल वर्मा कौवे और काला पानी पर 1985 में इन्हें इस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। और बहुत कम लोग हैं जिन्हें कहानी या कहानी संग्रहों पर ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है, साहित्य अकादमी पुरस्कार। तो यहाँ पर आपको ये नाम याद रख लेना निर्मल वर्मा का। इसके अलावा इसके कुछ अन्य कहानी संग्रह रहे, उनके बारे में भी आपको ध्यान में रख लेना है जो इंपॉर्टेंट है। और इसकी परिंदे कहानी से क्या माना जाता है कि नई कहानी की शुरुआत हुई थी, ये भी इंपॉर्टेंट है। मंगलेश डबराल समकालीन कहानीकारों में है। अशोक वाजपेयी हालांकि इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम नहीं है, लेकिन फिर भी हो सकता है इसके बारे में प्रश्न जो है वो पूछा जाए। अज्ञेय अज्ञेय की कुछ एक चर्चित कहानियां हैं, वहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, जैसे इसकी गैंग्रीन कहानी हो गई या कुछ और हो गई, वहाँ से प्रश्न रहता है। बाकी कोई ज़्यादा प्रश्न आपको अज्ञेय से भी कहानी से रिलेटेड नहीं बनेगा। हाँ, इतना ज़रूर है कि अज्ञेय से हमें ये चीज़ ज़रूर पूछी जाती है कि अज्ञेय के जो उपन्यास हैं, इसने भले ही तीन उपन्यास लिखे हैं, ये किस प्रकार के उपन्यासकार रहे हैं, ये चीज़ इसके बारे में इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर हम इसके कहानी संग्रहों की बात करें तो कहानी संग्रह भी इसके कुछ एक तो हैं, जैसे आपका विपथगा है, जयदोल है एंड परंपरा है, शरणार्थी है, अमरवल्लरी, ये इसके कहानी संग्रह रहे हैं। तो ये भी कभी कभार रहता है। और अज्ञेय से कई बार आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि देखना कि अज्ञेय जो है वो किस युग के कहानीकार हैं, तो ये प्रेमचंदोत्तर युगीन कहानीकारों में आ जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है हमारा यहाँ पर, नंगा तलाई का गांव के रचनाकार कौन रहे हैं? तो नंगा तलाई का जो गांव है, ये जो रचना है देखिए, ये है विश्वनाथ त्रिपाठी की रचना। बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, विश्वनाथ त्रिपाठी का नाम भी यहाँ पर हम देखते हैं कि विश्वनाथ त्रिपाठी जिन्होंने हिंदी साहित्य का सरल इतिहास भी लिखा था। लेकिन यहाँ पर इस रचना की अगर हम बात करें, जो नंगा तलाई का गांव है, ये जो इनकी रचना मानी जाती है संस्मरणात्मक विधा के तौर पर भी इसको रखा जाता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर इनसे याद रख लीजिए कि इनकी कौन सी कृति जो है वो संस्मरणात्मक विधा के अंतर्गत आती है। इंपॉर्टेंट है आपका विश्वनाथ त्रिपाठी। इसके अलावा इसकी एक और रचना भी रही है देखना, जो विश्वनाथ त्रिपाठी रहे हैं। अगर आप में से किसी को पता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उसके बारे में भी बता सकते हैं कि जो विश्वनाथ त्रिपाठी रही हैं, इनके इसके अलावा इन्होंने और कौन सी रचना रची जो इनकी संस्मरण विधा के अंतर्गत आती है। बाकी दूसरे नंबर पर यहाँ पर भी मंगलेश डबराल का नाम रखा है देखिए, तो मंगलेश डबराल भी एक महत्वपूर्ण नाम रहा। नागार्जुन हो गए, काशीनाथ सिंह हो गया, लेकिन ये इतने ज़्यादा ज़रूरी नाम जो है यहाँ पर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, अगला क्या नाम रहा इसमें। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, रामवृक्ष बेनीपुरी का जो नाटक है वो कौन सा है? तो रामवृक्ष बेनीपुरी का जो नाटक है ये है आम्रपाली। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये भी प्रश्न। आम्रपाली जो नाटक है ये किसका रहा? ये रहा रामवृक्ष बेनीपुरी का। इसके अलावा यहाँ पर जो अन्य नाम दिए गए हैं देखिए, इनके नाटक भी महत्वपूर्ण हैं। यहाँ पर सिंपली आम्रपाली हो गया एंड कई जगह इसका नाम आम्रपाली होगा देखना, ये भी आपको याद रख लेना। अगर हम बात करें कोणार्क की, तो कोणार्क हम सब लोग जानते हैं, ये जगदीश चंद्र का जो नाटक रहा है। एंड साथ ही साथ अगर हम अंधा कुआं देखें तो ये लक्ष्मी नारायण लाल का नाटक रहा है। यहाँ पर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न ये हो जाता है कि अंधा कुआं है या फिर अंधा युग है। अंधा युग अगर हो जाएगा तो वो धर्मवीर भारती का हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर अंधा कुआं है तो ये लक्ष्मी नारायण लाल का हो जाता है। यहाँ पर फिर से कन्फ्यूज़न हो जाता है कि लक्ष्मी नारायण लाल हैं या लक्ष्मी नारायण मिश्र हैं। जो लक्ष्मी नारायण लाल हैं देखिए, ये आपके बाद के नाटककार रहे, जबकि लक्ष्मी नारायण मिश्र जो हैं ये पहले ही आ जाते हैं, जो समस्या नाटक के जनक माने जाते हैं लक्ष्मी नारायण मिश्र। लेकिन यहाँ पर अंधा कुआं के जो रचयिता हैं वो है लक्ष्मी नारायण लाल। इनसे प्रश्न पूछा जाता है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, हो सकता है इसके बारे में प्रश्न जो है वो बने।
अब आता है जो आपका अगला जो नाम है, देखिए ये है आपका रक्षाबंधन। रक्षाबंधन किसकी कृति है, यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न पूछा जाए, तो ये है आपका जो इम्पोर्टेंट नाम है हरिकृष्ण प्रेमी। इससे भी हो सकता है प्रश्न जो अब बन जाए, तो यहाँ से ये प्रमुख प्रमुख नाटक हैं, इन्हीं से भी प्रश्न बनता है। अगर हम बात करें जगदीश चंद्र माथुर के अन्य नाटकों की, देखिए जैसे कोणार्क उनका एक था, इसके अलावा इसने पहला राजा लिखा जिसमें नेहरू युगीन जो समस्या रही है उनको चित्रित किया गया है। ये प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे पूछे जाने वाला प्रश्न। इसके बाद हम अगला जो प्रश्न देखते हैं, देखिए जगदम्बा बाबू गांव आ रहे हैं कहानी संग्रह की लेखिका कौन है? तो यहाँ पर जो जगदम्बा बाबू गांव आ रहे हैं इसकी जो लेखिका हैं ये हैं चित्रा मुदगल। बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना ये वाली कहानी भी, कहानी संग्रह भी, इसके बारे में भी प्रश्न जो है वो अक्सर पूछे जाते रहते हैं। बाकी मन्नू भंडारी, इनकी भी बहुत सारी जो कहानियाँ रहीं जो प्रमुख प्रमुख थी उनसे भी प्रश्न जो है वो कई बार पूछ लिया जाता है। तो मन्नू भंडारी हो गया या कुछ और नाम हो गए, उनसे प्रश्न हमें ज़रूर पूछे जाते हैं, तो ये थोड़ा बहुत देखने की ज़रूरत है। एक प्लेट सैलाब इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है देखना मन्नू भंडारी की, वहाँ से प्रश्न जो है वो ज़रूर पूछा जा सकता है। एंड अगर हम बात करें यहाँ पर इनके अल, अलग चीज़ें की, जैसे त्रिशंकु शीर्षक से इसने लिखी थी देखना कहानी, जबकि <clears throat> त्रिशंकु शीर्षक से जो बृजमोहन शाह था उनका नाटक आता है, और त्रिशंकु शीर्षक से जो आपका अज्ञेय हैं उन्होंने निबंध लिखा था। तो ये मन्नू भंडारी की भी और बृजमोहन शाह की भी और अमृतलाल अमृतलाल नहीं सॉरी अज्ञेय की भी कृति रही है त्रिशंकु। एक प्लेट सैलाब इनकी एक रचना रही। इसके साथ ही साथ यही सच है मन्नू भंडारी की सबसे इंपॉर्टेंट कृति है देखना, यही सच है, और ये उन्नीस सौ छियासठ की इनकी कृति है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। मैं हार गई भी लिखा था इन्होंने, ये भी इंपॉर्टेंट है मन्नू भंडारी के कहानी संग्रहों में से। अगर हम बात करें यहाँ पर जो आपका राजी सेठ और इसके अलावा यहाँ पर मेहरुनिसा परवेज़ हैं, ये इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम नहीं है कहानी के क्षेत्र में, लेकिन फिर भी हो सकता है इनसे भी प्रश्न पूछा जाए, तो एक बार आप इन्हें ज़रूर पढ़ के जाइए। मेहरुनिसा परवेज़ से इनकी एक फाल्गुनी शीर्षक से एक रचना आती है, गलत पुरुष भी इसने लिखा था, एंड अम्मा हो गया, समर हो गया, ये इनके कुछ प्रमुख कहानी संग्रहों के नाम हैं, तो उससे भी आप याद रख सकते हैं। राजी सेठ ये एक उपन्यासकार के रूप में भी रही हैं। इन्होंने तत्सम और निष्कवच नामक दो उपन्यास लिखे थे, लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें इनके कहानी संग्रहों की तो यहाँ पर ये लिखते हैं देखना यात्रा मुक्त था, तीसरी हथेली, ये कुछ एक इनकी रचनाएं हैं, इनको आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। बाकी इसके अलावा भी कुछ और चीज़ें रही होंगी तो उनको आप एक बार ज़रूर देखिए। आपका जो ये राजी सेठ रही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर अगला जो नाम है देखिए शेष यात्रा। शेष यात्रा की लेखिका कौन है? शेष यात्रा की जो लेखिका हैं ये हैं उषा प्रियंवदा। यहाँ पर हमें अब ये चीज़ भी ध्यान रख लेने की ज़रूरत है कि देखिए जो शेष यात्रा नामक इनकी कृति रही है ये किस विधा की रचना है, इस वाले प्रश्न मतलब यहाँ से भी प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। 1984 की रचना रही है शेष यात्रा और ये उषा प्रियंवदा की रचना है। किस प्रकार का है? उपन्यास विधा की रचना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना। इसके अलावा उषा प्रियंवदा ने रुकोगी नहीं राधिका एंड पचपन खंबे लाल दीवारें इस शीर्षक से भी लिखा था। मन्नू भंडारी के खैर दो ही आते हैं, आपका बंटी और महाभोज नामक उपन्यास। नासिरा शर्मा, ठीकरे की मंगनी बहुत ही प्रसिद्ध है और जिंदा मुहावरे इसकी एक अन्य अन्य कृति रही है, उसको भी कई बार पूछा जाता है नासिरा शर्मा से। कुइयां जान था एंड बाकी सात नदियां एक समंदर, ये नासिरा शर्मा की कृतियां रही हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर कृष्णा सोबती की, तो कृष्णा सोबती भी एक प्रमुख उपन्यासकार के रूप में भी रही हैं और कहानीकार भी माने जाती हैं। तो कृष्णा सोबती से याद रखने लायक जो चीज़ है देखिए वो है इनके जो मित्रों मरजानी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ज़िंदगी नामा जो 1979 इनका उपन्यास रहा है उस वो भी महत्वपूर्ण है, और समय सरगम शीर्षक से भी इन्होंने एक उपन्यास लिखा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अमृतलाल नागर की कृति खंजन नैन किस कवि की जीवनी पर आधारित है? तो यहाँ पर हमें सिंपल सा याद रख लेना, देखिए नैनों की बात हो रही है तो सूरदास नैन से अंधे थे, इसी तरीके से इसको याद रख लेते हैं। तुलसीदास की अगर बात होती तो यहाँ पर मानस शब्द आना था, मानस का हंस, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको हो सकता है पूछा जाए और ये बार बार रिपीट होता रहता है ये वाला प्रश्न जो है। अमृतलाल नागर का जो उपन्यास है खंजन नैन, यहाँ से याद रख लेना आपको कि इसमें नैनों की जहाँ पर बात होगी तो समझ लेना है कि वो किससे है, वो आपका ये जो सूरदास है, क्योंकि ये नैन से क्या रहे, अंधे थे। और मानस का हंस किसको कहा जाता है देखना, ये हम मानस का हंस जो है वो तुलसीदास को कहते हैं। कई बार ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है देखना कि मानस का हंस जो है वो तुलसीदास को किसने कहा था, तो ये आपका जो अमृतलाल नागर है इन्होंने इसको कहा था। और इसमें राम और काम का द्वंद्व, ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है कि राम काम का द्वंद्व जो है वो किस रचना में हमें देखने को मिलता है, तो ये भी हो जाएगा आपका जो आपका मानस का हंस में, ठीक है, इसमें ये चीज़ रहेगी। तो ये था इंपॉर्टेंट चीज़ें। इसके अलावा इसके कुछ अन्य उपन्यास भी रहे हैं देखना अमृतलाल नागर के, जैसे महाकाल हो गया, बूंद और समुद्र हो गया, शतरंज के मोहरे, सुहाग के नुपुर इत्यादि इत्यादि। ये बड़ी इंपॉर्टेंट कृतियाँ हैं इनकी, तो इन्हें भी एक बार ज़रूर देख के जाने की ज़रूरत हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, सूरदास जो है प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? तो यहाँ पर प्रेमचंद का जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध उपन्यास रखे गए हैं और उनके पात्रों को यहाँ पर रखा गया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें सूरदास की, तो सूरदास जो इनके उपन्यास का पात्र है देखिए ये कौन सा आता है, इसमें जो इनका रंगभूमि था, इसका जो प्रमुख पात्र माना जाता है सूरदास को, यहाँ से हो सकता है प्रश्न जो है वो पूछा जाए। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रेमचंद के उपन्यासों में कि इनका जो रंगभूमि उपन्यास रहा है अन्य कौन थे, तो जैसे सोफिया इसमें एक इंपॉर्टेंट पात्र है देखना, सोफिया, सोफिया के साथ साथ जान सेवक आता है, जाह्नवी आती है, ये इंपॉर्टेंट इसके जो पात्र रहे हैं इसमें। इसके साथ ही अगर हम बात करें प्रेमाश्रम की, तो प्रेमाश्रम इतना ज़्यादा ज़रूरी इनका उपन्यास नहीं है। कर्मभूमि से रिलेटेड भी ज़्यादा प्रश्न नहीं बनता है, लेकिन फिर भी आ, कुछ एक अगर इसके पात्र जो महत्वपूर्ण है हो सकता है आपको पूछे जाए तो थोड़े बहुत आपने यहाँ से याद रख लेने, या आपको बुक में दिए रहेंगे। जैसे समरकांत अमरकांत नाम के जो इसमें पात्र आते हैं, ठीक है। एंड डॉक्टर शांति कुमार ऐसे कुछ नाम हैं, उनको आप एक बार देख लीजिए। बाकी सेवा सदन, सेवा सदन में गजाधर, ये कई बार पूछा जाता है, कृष्णचंद्र और गजाधर, ये दो नाम आते हैं, इसको भी याद रखने की ज़रूरत हो सकती है। इंपॉर्टेंट उपन्यास है आपका सेवा सदन भी, जिसे बाजारे हुस्न के नाम से भी जाना जाता है। कर्मभूमि में दलित समस्या को लेकर के लिखा गया है और सेवा सदन जो है वैश्य जीवन पर आधारित इनका उपन्यास रहा। सेवा सदन से ही क्या माना जाता है कि यहाँ से ही प्रेमचंद युग की शुरुआत सही मायने में हुई थी 1918 से लेकर के 1936 के बीच में, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है और ये पहला प्रौढ़ उपन्यास भी माना जाता है, इसका इंपॉर्टेंट चीज़ ये रहेगी। साथ ही साथ यहाँ पर रंगभूमि, इसे चौगाने हस्ती के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट आता है आवारा मसीहा किस शैली में लिखी गई रचना है, तो यहाँ पर यह है जीवनी परक रचना, विष्णु प्रभाकर ने लिखी थी शरद चंद्र चट्टोपाध्याय के जीवन पर आधारित। ये ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा गया है देखना, एंड इसको आप सब लोग अच्छे तरीके से जानते हैं। मणिकर्णिका आत्मकथा के लेखक कौन है? मणिकर्णिका पहली चीज़ तो याद रख लेना है, ये आत्मकथा जो रही है किस प्रकार की है आत्मकथा, ये दलित आत्मकथा रही है, ठीक है। दूसरी चीज़ आती है कि इसके जो लेखक रहे हैं वो कौन थे, तो इसके जो लेखक हैं देखिए वो है आपका तुलसीराम। तुलसीराम ने मणिकर्णिका के साथ साथ एक अन्य जो दूसरी इसने आत्मकथा लिखी थी उसकी मतलब सिंपल सी याद रख लेना है कि जो आपका मणिकर्णिका रही, इसके अलावा इसने अन्य एक आत्मकथा और लिखी है, वो किस नाम से लिखी थी, ये वाला प्रश्न भी इसका इंपॉर्टेंट है। देखिए एक तो हो गई आपका मणिकर्णिका, दूसरी हो गई मुर्दहिया। तो मुर्दहिया इसने पहले लिखा था, ये इसके आत्मकथा का पहला भाग है, जबकि मणिकर्णिका जो है इसका दूसरा भाग है जो 2013 में इसने लिखा था। इसके अलावा यहाँ पर जो अगला नाम है देखिए ये है आपका ओम प्रकाश वाल्मीकि। ओम प्रकाश वाल्मीकि की जूठन ये बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध हुई है, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर हम बात करें लक्ष्मण गायकवाड़ की, तो ये एक मराठी लेखक रहे हैं, इन्होंने उचक्का शीर्षक से लिखी है एक जो कह सकते हैं एक किताब ही लिखी है इन्होंने, लेकिन इसको हम टोटली आत्मकथा नहीं कह सकते, ठीक है। लक्ष्मण गायकवाड़ उचक्का हो गया, एंड दुभंग शीर्षक से भी लिखा था, कुछ अन्य कृतियाँ भी इसकी रही हैं तो वो भी इंपॉर्टेंट हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। चलिए अगला जो नाम है देखिए मोहनदास नैमिश्राय। तो मोहनदास नैमिश्राय ने सबसे पहले आत्मकथा लिखी थी अपने अपने पिंजरे, जो दलित आत्मकथा में क्या मानी जाती है, सबसे पहली आत्मकथा मानी जाती है उन्नीस सौ पंचानवे में। लेकिन यहाँ पर अगर पूछा जाए कि दलित लेखकों की जो प्रथम प्रसिद्ध या लोकप्रिय जो आत्मकथा हुई वो ही ओम प्रकाश वाल्मीकि की जूठन, जो उन्नीस सौ संतानवे में इसने लिखी थी। मोहनदास नैमिश्राय ने अपने अपने पिंजरे नामक जो इनकी आत्मकथा रही है इसके इसने तीन भाग निकाले हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है मोहनदास नैमिश्राय से। आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है मृणाल जैनेन्द्र के किस उपन्यास की प्रमुख पात्र है? तो मृणाल जो है ये त्यागपत्र जो उपन्यास है, इसकी प्रमुख पात्र रही हैं। और इंपॉर्टेंट है त्यागपत्र इनका प्रमोद, इसमें एक अन्य पात्र आता है, उससे भी कई बार प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। जैनेन्द्र जो है ये मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भारतीय काव्यशास्त्र से एक और प्रश्न रखा गया है, रससूत्र की व्याख्या करते हुए अभिव्यक्तिवाद की स्थापना करने वाले आचार्य कौन हैं? तो यहाँ पर देखिए रससूत्र जो भरत मुनि का रससूत्र था, इसमें चार इसके व्याख्याकार हुए हैं। कई बार उनको क्रमानुसार लगाने के लिए भी पूछा जाता है। एंड रससूत्र क्या था ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और साथ ही साथ उन चारों ने इसकी व्याख्या जो है वो किस नाम से की है ये भी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें अभिव्यक्तिवाद की, तो अभिव्यक्तिवाद अभिनव गुप्त ने कहा था इसको। इन्होंने बोला कि रस ना तो उत्पन्न होता है, ना ही उसकी अनुमिति की जाती है, ना ही उसको भोगा जाता है, बल्कि उसको हम केवल अभिव्यक्त करते हैं, ये अभिनव गुप्त कहते हैं। अब बात यह आती है कि रससूत्र कौन सा था, तो ये था विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादर्श निष्पत्ति। यहाँ पर कई बार इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है कि भरत मुनि के इस रससूत्र में किसका उल्लेख नहीं है, तो यहाँ पर स्थायी भाव के लिए इसने स्थान नहीं दिया था। फिर आता है इस रससूत्र में जो आपका दो चीज़ें आती हैं निष्पत्ति को लेकर के, कि रस की उत्पत्ति को लेकर के इसमें बातें हुई हैं कि किसके बीच में संयोग हुआ और क्या-क्या चीज़ें रही हैं। ठीक है, तो भट्ट लोल्लट ने सबसे पहले इस रस सूत्र की व्याख्या की थी। इसने इसको आरोपवाद या उत्पत्तिवाद की संज्ञा दी है। आरोपवाद या उत्पत्तिवाद भट्ट लोल्लट ने कहा। शंकुक ने बोला कि रस की हम क्या करते हैं, अनुमिति कर सकते हैं, अनुमानित कर सकते हैं। श्री शंकुक ने क्या दिया था, इसने जो है एक चित्र तुरंग न्याय का सिद्धांत भी दिया है। मतलब जिस तरीके से हम एक चित्र में घोड़ों को दौड़ते हुए देखते हैं, उसका अनुमान लगाते हैं कि ये दौड़ रहे हैं, ठीक वैसे ये कह रहा है कि रस का भी हम अनुमान लगाते हैं कि यह रचना क्या है, रसपूर्ण है। ठीक है, तो श्री शंकुक का अनुमितिवाद है। भट्टनायक का तीसरे नंबर पर आता है, देखना भट्टनायक ने कौन सा सिद्धांत दिया था, इसने भुक्तिवाद का सिद्धांत दिया था, जिसे हम भोगवाद के नाम से भी जानते हैं। भुक्तिवाद या भोगवाद ये दोनों एक ही चीज़ें हैं। इन्होंने बोला कि ना तो रस को हम उत्पन्न कर सकते हैं, ना जो है ये अनुमानित कर सकते हैं, बल्कि रस को हम क्या करते हैं, सिर्फ भोगते हैं। इसलिए इनके सिद्धांत को भोगवाद या भुक्तिवाद का सिद्धांत भी कहा जाता है। नेक्स्ट आता है लास्ट में अभिनव गुप्त। तो पहले नंबर पर ये हो जाएगा, दूसरे नंबर पर शंकुक हो जाएगा, तीसरे नंबर पर आपका भट्टनायक आ जाता है, चौथे नंबर पर अभिनव गुप्त हो जाता है। तो इस तरीके से ये कई बार क्रमानुसार लगाने के लिए भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, सूखा बरगद के जो रचनाकार हैं ये कौन रहे हैं? सूखा बरगद ये किस विधा की रचना है? उपन्यास विधा की रचना है। तो सूखा बरगद जो है ये मंजूर एहतशाम का जो उपन्यास रहा है। यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न पूछा जाए कि इनकी कौन सी कृति जो रही है मंजूर एहतेशाम की, तो आपको याद रख लेना है यहाँ पर इनका जो प्रसिद्ध उपन्यास रहा सूखा बरगद। ओके, इसके अलावा राही मासूम रज़ा, इनका तो आप सब लोग जानते हैं, आधा गांव हो गया, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कटरा भी आरजू हो गया, ओस की बूंद वगैरह वगैरह, इसके बड़े इंपॉर्टेंट है देखना, यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न पूछा जाए। राही मासूम रज़ा का जो आधा गांव रहा है ये इनका एक प्रसिद्ध उपन्यास है, इसमें किस चीज़ का वर्णन रहता है ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, तो इसे भी याद रखने की ज़रूरत हो सकती है, है ना, क्योंकि कई बार ये एक आंचलिक उपन्यास रहा है एंड इसमें इन्होंने गाजीपुर ज़िले का जो गंगोली गांव है उसका जो चित्रण इन्होंने किया है, इंपॉर्टेंट है देखना, यहाँ से हो सकता है प्रश्न जो है वो पूछा जाए। हालांकि इसने इसके अलावा शानी भी एक इंपॉर्टेंट राइटर हैं, लेकिन उतना ज़्यादा ज़रूरी नाम ये नहीं है, लेकिन फिर भी देख के तो जाना पड़ेगा ही कौन कौन से जो प्रमुख प्रमुख उपन्यासकार वगैरह रहे हैं। इनका पूरा नाम था गुलशेर खां शानी, ठीक है। काला जल इसकी एक इंपॉर्टेंट कृति रही है, हालांकि और भी लिखे इसने, लेकिन मेरे हिसाब से वो इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। छत्ता तेरे राज में धक धक करती हुए, जित जित घोड़ा मुख करे तित तित फतेह हुए। ये वाली जो पंक्तियां हैं किस रचनाकार की हैं, ये भूषण की हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये राजा छत्रसाल की प्रशंसा ने इन्होंने कही थी, याद रखना है ये वाला प्रश्न हमें कि छत्ता तेरे राज में, छत्ता से याद रखना छत्रसाल की प्रशंसा में इन्होंने इसको कहा था भूषण कवि ने। अगला प्रश्न आता है यहाँ पर, जो रहस्य भावना और अभिव्यंजना पद्धति पर प्रधान लक्ष्य हो जाने और काव्य को केवल कल्पना की सृष्टि कहने का चलन हो जाने से सहानुभूति तक कल्पित होने लगी, छायावाद के संदर्भ में उक्त कथन किस कवि किस आलोचक का है? तो ये वाला कथन भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही रखा था, जो आपका भारत हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक उनकी रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन देखिए, घनाक्षरी की तरह अन्य पुराने नए छंदों को भी निराला ने रूढ़ी मुक्त करके मुक्त छंद नाम से चालू कर दिया। जो स्वयं मुक्त होता है वही दूसरों को मुक्त कर सकता है। छंदों की मुक्ति निराला जैसे ही मुक्त पुरुष के हाथ में संभव थी। उक्त पंक्तियां निराला के संदर्भ में किस समीक्षक की हैं? तो ये रामविलास शर्मा ने कही हैं। रामविलास शर्मा एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है जब हम बात करते हैं आपके निराला के बारे में। इन्होंने निराला की साहित्य साधना शीर्षक से एक रचना भी रची थी जिस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। तो वहाँ पर ये क्या कह रहे हैं देखना कि वही व्यक्ति जो है मुक्त छंद नाम से चालू मतलब कर सकता है जो स्वयं मुक्त होता है, ठीक है। तो रामविलास शर्मा यहाँ से ये याद रख लेना, और इन्होंने ही इन्हें संज्ञा दी थी देखना ओज औदात्य विद्रोह का कवि वगैरह वाली, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट नाम है रामविलास शर्मा का। नेक्स्ट आता है यहाँ पर सात आसमान जो उपन्यास रहा है इसके लेखक कौन है? इसकी लेखिका यहाँ पर लिखा गया है, लेकिन यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो आंसर होना चाहिए था वो इनमें से कोई नहीं। सात आसमान जो है वो असगर वजाहत का उपन्यास है, असगर वजाहत। एंड एक चीज़ और आती है देखना, सात आसमान से के अलावा इन्होंने एक और भी लिखा था कैसी आग लगाई, इस शीर्षक से भी इसने एक उपन्यास लिखा है असगर वजाहत ने, तो हो सकता है वो चीज़ भी पूछी जाए, महत्वपूर्ण कृति है इनकी। यहाँ पर हालांकि जितनी भी यहाँ पर लेखिका महिला लेखिकाएं रही हैं इनके, इनकी ये रचना नहीं थी। ठीक है, तो मैत्री पुष्पा हो गया, अनामिका हो गया, नासिरा शर्मा, चित्रा मुदगल, अनामिका इत्यादि, या इनके बारे में हो सकता है प्रश्न आपको पूछे जाएं, लेकिन इनकी जो कृतियां हैं वो मैंने आपको शायद पहले वाले प्रश्न में ही डिस्कस हमने कर ली कि कौन-कौन सी इनकी प्रमुख प्रमुख रचनाएं मिलती हैं। ठीक है, तो उन्हें वहीं से ही याद रखा जा सकता है। नासिरा शर्मा की मैंने आपको बता दी, मैत्रेयी पुष्पा की स्मृति दंश और चाक इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट कृति है, देखना। गुनाह बेगुनाह हो गया, अलमा कबूतरी हो गया, ये इंपॉर्टेंट है। एंड अनामिका से रिलेटेड कोई खास इतना ज़्यादा प्रश्न जो है वो नहीं बनता है कि इसके उपन्यास वगैरह आपको पूछा जा सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे। यहाँ पर मुगल दरबार की समृद्धि जब ह्रास होने लगी और लखनऊ, पटना और मुर्शिदाबाद आदि में नई नवाबी राजधानियाँ श्री संपन्न होने लगी तो दिल्ली के गुणियों और व्यवसायियों ने पूर्व की ओर मुंह किया। खड़ी बोली के प्रसार के संदर्भ में उक्त कथन किस आलोचक का है? वैसे इसका आंसर आचार्य रामचंद्र शुक्ल दिया है। अगर आपको एग्जैक्टली मालूम है कि शुक्ल ही इसका आंसर है तो आप मुझे बता दें, लेकिन आ, मैंने काफ़ी कोशिश की पर मुझे आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास में ये पंक्तियाँ शायद मैंने ध्यान से देखा नहीं होगा या फिर कुछ और रहा होगा, तो आप इसको एक बार कंफर्म करके बता देना। भाषा पर जैसा अचूक अधिकार इनका था वैसा और किसी कवि का नहीं था। भाषा मानो इनके हृदय के साथ जुड़कर ऐसी वशवर्तनी हो गई थी कि ये उसे अपनी अनूठी भावभंगी के साथ जिस रूप में चाहते थे उस रूप में मोड़ सकते थे। शुक्ल का उक्त कथन किस कवि के संदर्भ में है? तो ये इन्होंने घनानंद के बारे में कहा। देखना, घनानंद जिन्हें ये साक्षात रसमूर्ति भी मानते हैं, ये वाली पंक्ति भी इसकी इंपॉर्टेंट है। देखना, साक्षात रसमूर्ति किसने कहा था? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही इनके बारे में कहा था। ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है घनानंद के संदर्भ में। घनानंद जो है वो रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रमुख कवि माने जाते हैं और इसके बारे में सामान्य परिचय तो खैर सबको मालूम ही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। इसके अलावा यहाँ पर अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाकारों को उनकी कृतियों के साथ जो है सुमेलित करने को कहा गया है। नंददास की जो रूप मंजरी थी, देखना इंपॉर्टेंट इनकी कृति है रूप मंजरी। श्री भट्ट की युगल शतक, ये इंपॉर्टेंट रचना है। रसखान की प्रेम वाटिका एंड मंडन की जनक पचीसी, ये इंपॉर्टेंट कृतियां हैं इनकी। इसके अलावा यहाँ पर जो रहस्य मंजरी बच जाती है तो ये इनमें से किसी की रचना नहीं थी। अगला प्रश्न है देखिए सेवेंटी जो वन क्वेश्चन है, निम्नलिखित कवियों को उनकी रचनाओं के साथ सुमेलित करने के लिए फिर से कहा गया है। तो यहाँ पर जो रामनरेश त्रिपाठी हैं, देखिए रामनरेश त्रिपाठी की रचना हम सब लोग जानते हैं कि इन्होंने स्वप्न शीर्षक से लिखा है। तो स्वप्न किसकी हो जाएगी? ये हो जाएगी आपका रामनरेश त्रिपाठी की। अगर हम बात करें जयशंकर प्रसाद की तो करुणालय इनकी रचना है। सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत ने किस शीर्षक से लिखा था? इन्होंने ग्रंथि शीर्षक से लिखा था। अगर हम बात करें मैथिली शरण गुप्त की तो मैथिली शरण गुप्त ने विकट भट्ट नाम से लिखा है 1929 में। ये भी इंपॉर्टेंट कृति है इनकी। जबकि हम बात करते हैं यहाँ पर तुलसीदास की तो ये 1938 में, 1938 का खंड काव्य है। ये किसका है? तुलसीदास का खंड काव्य है, जिसमें तुलसीदास का नहीं, सॉरी, जो आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है उनका ये ग्रंथ रहा है। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का पसंदीदा कवि माना जाता है देखना कि तुलसीदास ही रहे हैं। एंड यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि यह इनका एक खंड काव्य है और इसमें इन्होंने तुलसी के गृह त्याग की घटना पर आधारित ये रचना रची है। महत्वपूर्ण है ये वाला प्रश्न। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं। सेवेंटी सेकेंड जो क्वेश्चन है देखिए, निम्नलिखित हिंदी वासियों को उनके मूल स्थान से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पर सबसे पहले नाम दिया है देखिए ई चेलीवे, चेलीशेव। ये जो चेलीशेव रहे ये कहाँ से थे? रशिया से थे। तो ये क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा रूस। गार्सदतासी, ये हम सब लोग जानते हैं, गार्सदतासी एक फ्रांसीसी विद्वान रहे हैं। इसके अलावा George A Grierson, George A Grierson का मतलब है जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, इनका जो पूरा नाम रहा। इनका संबंध कहाँ से माना जाता है? ये आयरलैंड से रहे हैं, George A Grierson. Frederick Wincott, ये थे इंग्लैंड के, विकल्प नंबर ये वाला, ठीक है। डी के साथ क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। बाकी आपने इसको नीचे देख लेना कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट थी, यहाँ से ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि ये सब क्या रहे हैं, हिंदी सेवी रहे हैं, जिन्होंने हिंदी के विकास क्रम में या हिंदी साहित्य को लेकर के कुछ कुछ चीज़ें जो हो वो ज़रूर इन्होंने कही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अगला, कैसी आग लगाई उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये उपन्यास हमने पहले ही देख लिया था। देखिए असगर वजाहत, इनका ये उपन्यास रहा है, इंपॉर्टेंट है। और दूसरा हमने सात आसमान जो पहले ही देख लिया था। तो असगर वजाहत से यहाँ पर दो रचनाएं पूछी गई थी, उन दोनों से ही प्रश्न जो है आ, मतलब बन सकता है। एंड यहाँ पर रखा था तो इतना ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि अब दोबारा इससे बन सकने की क्वेश्चन ज़रूरत है, हो सकता है वैसे पूछा जाए, है ना। कमलेश्वर, इनका जो कितने पाकिस्तान है, बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है देखना, जो पहले अंग्रेजी में था लेकिन बाद में 2000 में इन्होंने हिंदी में उसको रूपांतरित किया था, जिस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। इसके अलावा एक सड़क सत्तावन गलियां, ये भी इनका इंपॉर्टेंट रहा है, महत्वपूर्ण है इनका उपन्यास। एंड गुलशेर खान शानी, ये हमने पहले ही डिस्कस कर लिया। और नफीस आफरीदी, ये इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, निम्नलिखित उपन्यासों को उनके उपन्यासकारों को उनके उपन्यासों से सुमेलित करना है। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर अमृत राय आते हैं। तो अमृत राय का जो प्रसिद्ध उपन्यास है देखिए ये है नागफनी का देश, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बदी उजमा, एक चूहे की मौत, ये इंपॉर्टेंट कृति है इनकी। राही मासूम रजा, दिल एक सादा कागज। एंड संजीव का जो उपन्यास है ये है सूत्रधार। बाकी बूंद और समुद्र आप जानते ही हैं, इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके थे कि ये उपन्यास जो है वो किसका रहा है। तो उपन्यासों से रिलेटेड प्रश्न हम देखते हैं कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, तो उपन्यास को पढ़ के जाने की ज़रूरत हो सकती है हमें कि ज़्यादा हो, क्योंकि हालांकि उपन्यास का जो टॉपिक है देखिए वो एक बड़ा टॉपिक है, इसलिए वहाँ से थोड़े से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाने की संभावना रहती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिर से उपन्यास से ही रिलेटेड है। देखिए कलिकथा बाय बाईपास, ये 1998 में लिखा गया था अलका सरावगी के द्वारा, ठीक है। सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? अलका सरावगी, बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है। देखिए यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न जो है वो पूछा जाए। इसके अलावा अनामिका के साथ साथ यहाँ पर जो आपका अनामिका एंड चित्रा मुदगल है, इंदिरा गोस्वामी है, ये इतने ज़्यादा ज़रूरी नाम जो है उपन्यास के क्षेत्र में नहीं रहे। उपन्यास में महिला लेखिकाओं से ज़्यादातर जो प्रश्न पूछे जाते हैं, एक तो आपका अलका सरावगी हो गया, चित्रा मुदगल से रिलेटेड प्रश्न जरूर पूछा जा सकता है, जैसे आवा इसका प्रसिद्ध था, गिलीगुड़ था, है ना। बाकी जो नाम है जैसे इंपॉर्टेंट है नासिरा शर्मा, आपका कृष्णा सोबती, उषा प्रियंवदा, मन्नू भंडारी, ये नाम थोड़े से ज़्यादा महत्वपूर्ण है उपन्यासों के क्षेत्र में, इनसे ज़्यादा प्रश्न बनने की संभावना भी रहती है। बाकी ये नाम उतने ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, इंदिरा गोस्वामी एंड अनामिका वगैरह। नेक्स्ट देखते हैं हम अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है देखिए, सीमन द बुआ की पुस्तक द सेकंड सेक्स का हिंदी अनुवाद किसने किया था? तो ये किया था प्रभा खेतान ने। और यहाँ पर हम देखते हैं कि इस तरीके के जो उपन्यास रहे, ये मतलब जो रचनाएं रही हैं, इससे पहले रिलेटेड हमने एक क्वेश्चन पहले भी डिस्कस कर लिया था, तो उसको भी आप एक बार ज़रूर देखिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है देखना ये वाला भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पुष्प की अभिलाषा के रचयिता कौन है? पुष्प की अभिलाषा ये एक काव्य से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, देखना। पुष्प की अभिलाषा जो है राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा की एक प्रमुख कविता मानी जाती है और इसके जो रचनाकार हैं ये हैं माखनलाल चतुर्वेदी। इसकी पंक्तियां भी कई बार पूछी जाती हैं, मुझे तोड़ लेना बनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ पर जाएं वीर अनेक। हालांकि कई बार इसकी जो अलग पंक्ति है, दूसरी पंक्ति है, उसको पूछ लिया जाता है कि चाह नहीं मुझे कि मैं माला में गूंथा जाऊँ, ये वाली पंक्ति भी पूछी जाती है। तो यहाँ पर जितने भी ये नाम हैं चारों के चारों, सब के सब क्या हैं, ये राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवियों में ही इनके नाम आते हैं। सियाराम शरण गुप्त की बापू है, विषाद है, आर्द्रा है, ये इसकी प्रसिद्ध रचनाएं रही हैं। यहाँ से प्रश्न जो है वो आ जाता है कभी कभार। इसके अलावा यहाँ पर सुभद्रा कुमारी चौहान, इसकी जो प्रसिद्ध कविता है वो कौन सी थी? सुभद्रा कुमारी चौहान की रहती है झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, और साथ ही साथ इसने जलियांवाला बाग शीर्षक से भी एक एक कविता जो है वो लिखी है। और ये माना जाता है कि इनका जन्म कब हुआ था सुभद्रा कुमारी चौहान का, ये हुआ था नागपंचमी के दिन। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है इसके बारे में एक और चीज़ कि ये ये जो सुभद्रा कुमारी चौहान रही हैं, इनसे हमें क्या चीज़ पूछी जा सकती है, देखना कि इनकी जीवनी को किसने लिखा था, ठीक है, इनकी जीवनी इनकी बेटी ने लिखी थी। चलिए ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताना कि सुभद्रा कुमारी चौहान की जीवनी जो है वो किस शीर्षक से इनकी बेटी सुधा चौहान ने लिखी थी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर सुभद्रा कुमारी चौहान, ध्यान रखना है आपको इसका याद। नेक्स्ट आता है यहाँ पर बालकृष्ण शर्मा नवीन। बालकृष्ण शर्मा शर्मा नवीन की प्रसिद्ध कविता थी विप्लव गायन, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न रहता है। इसके अलावा इसने खुद को विषपाई अनिकेतन जैसे शब्दों से इसने खुद को नवाजा है, ये वाला प्रश्न भी इससे महत्वपूर्ण हो जाता है। कुमकुम एंड कवासी शीर्षक से इसने कुछ लिखा था, उर्मिली शीर्षक से भी इसने लिखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पल्लव, पल्लव के रचनाकार कौन है? तो ये रहा आपका सुमित्रा नंदन पंत, इसका सही आंसर हो जाएगा, जो आपका छायावाद के प्रसिद्ध लेखक रहे हैं। और इन्हें छायावाद का प्रतिनिधि कवि किसने माना है, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से भी आपको प्रश्न जो है पूछा जा सकता है, तो इसे भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। पल्लव हो गया, गुंजन हो गया, है ना, युगांत हो गया, युगवाणी हो गया, ये इनकी बहुत महत्वपूर्ण रचना है। और इसके अलावा इसने गीति नाट्य भी लिखे थे कुछ रजत शिखर शिल्पी शीर्षक से, ठीक है, एंड ये भी इंपॉर्टेंट कृतियाँ हैं। ओके, तो आपके लिए प्रश्न है कि सुमित्रा नंदन पंत, यहाँ से प्रश्न आता है कि इन्हें क्या माना जाता है, देखना। चलिए मैंने खुद ही बता दिया कि सुमित्रा नंदन पंत को ही क्या कहा जाता है, छायावाद का प्रतिनिधि कवि कहा जाता है। लेकिन प्रश्न ये है कि किसने इसको कहा था कि ये छायावाद का प्रतिनिधि कवि रहा, ठीक है। तो यहाँ पर याद रख लेना है आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ये कहा था, इन्होंने इसे छायावाद का प्रतिनिधि कवि। जयशंकर प्रसाद से हमें याद रखने लेने वाली बात यह है कि संवाद संवाद शैली में जो है सबसे ज़्यादा इन्होंने ही लिखा था। महादेवी वर्मा में रहस्यवादी प्रवृत्ति हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। पंत में हमें प्रकृतिवादी और कल्पना पक्ष जो है सबसे ज़्यादा सुमित्रा नंदन पंत में मिलता है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला में हमें बुद्धिवाद जो है वो सबसे ज़्यादा मिलता है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें होंगी। निराला में क्या चीज़ है, इनमें बुद्धिवाद है। जयशंकर प्रसाद में संवाद शैली सबसे अधिक है और सुमित्रानंदन पंत में प्रकृति और जो कल्पना पक्ष है वो ज़्यादा है। महादेवी वर्मा में रहस्यवादिता की भावना जो है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। तो छायावाद के चार स्तंभ हैं, इन चारों से रिलेटेड प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं और कई बार इनके जो दर्शन है वो भी पूछे जाते हैं। देखना, निराला का अद्वैत वेदांत है, जयशंकर प्रसाद का शैव दर्शन आनंदवाद है, पंत का अरविंद दर्शन है, महादेवी वर्मा का बौद्ध धर्म बुखवाद है, दुखवाद है, सॉरी, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर कुआनो नदी के रचयिता कौन है? तो कुआनो नदी ये सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की का प्रसिद्ध काव्य संग्रह है, इसको आपने याद रखना है, सबने, हमने मतलब आपने तो रखना ही रखना है, मुझे भी याद रखने की जरूरत है। कुआनो नदी खूंटियों पर टंगे हुए लोग, बड़ी इंपॉर्टेंट कृति है, देखना ये वाली इनकी, तो हो सकता है यहाँ से प्रश्न जो है वो फिर से पूछा जाए। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जो है किस सप्तक के कवि हैं, ये वाला प्रश्न भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ पर रघुवीर सहाय धूमिल, ये साठोत्तरी कविता के अंतर्गत आते हैं, ये आप सब लोग जानते हैं। बाकी यहाँ पर ये तीनों जो हैं, सॉरी सर्वेश्वर दयाल सक्सेना और रघुवीर सहाय, ये तार सप्तकों में आते हैं, लेकिन धूमिल जो है ये तार सप्तकों में नहीं है। केदारनाथ अग्रवाल प्रगतिवादियों में आते हैं और इन्हें प्रगतिवादी पंथ के नाम से भी जाना जाता है। और जनमन का सजग चितेरा कवि, के नदी का कवि भी इन्हें ही कहा जाता है। और बालेंदु उपनाम से केदारनाथ अग्रवाल ने प्रारंभिक रचनाएं अपनी ब्रजभाषा वगैरह में लिखी हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न रह सकता है। आज का आखिरी प्रश्न यहाँ पर देखेंगे हम, इसमें लिखा है कि आत्मजयी के लेखक कौन है। तो आत्मजयी के जो लेखक हैं देखिए ये है कुंवर नारायण, एंड इन्होंने ये रचना जो लिखी है ये किस पर लिखी है इन्होंने, ये यम और नचिकेता की जो कथा पर आधारित इनकी कृति रही है जो कठोपनिषद में वर्णित है। तो यहाँ से भी प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। आत्मजय क्या, किस प्रकार क्या है, तो ये आपको याद रख लेना है कि ये इनका प्रबंधात्मक काव्य माना जाता है। शमशेर बहादुर सिंह हो गया, केदारनाथ सिंह हो गया और अज्ञेय हो गया, ये सारे ही क्या हैं, ये भी तार सप्तक, ये समस्त तार सप्तक के कवि हैं और किस किस सप्तक में कौन कौन आता है इन चीज़ों को भी आपने याद रख लेना है। तो ये थे आज के तीस क्वेश्चन। आई होप कि आप सब लोगों ने इन तीस प्रश्नों को ज़रूर एंजॉय किया होगा। अगर कहीं पर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं और जितनी भी खामियां हैं या कुछ और चीज़ें हैं वो ताकि सब लोगों तक मतलब सही जानकारी पहुंचे, इसलिए आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। जल्द मुलाकात होगी एक जो नया पेपर लेके हम आपके बीच में आएंगे जिससे हमें और ज़्यादा हेल्प थोड़ी सी हो सके। तो अभी के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।